आपकी खास क्या अनुभूति रही दीदी? विद्यालय से जुड़ने के बाद जीवन को समर्पित कर देने का निर्णय भी एक बड़ा निर्णय होता है कि मैं अब पूरा जीवन इसी मार्ग पे चलूँगी, मानवता की सेवा करूँगी, सफ़ेद कपड़े पहन के रखूँगी। एक बड़ा ही लोगों के लिए एक बड़ा त्याग होता है। क्या खास आपकी अनुभूति थी या मन में विचार था जो आपने ऐसा निर्णय लिया?
लकीली बचपन से ही मेरा संस्कार था Social service, और मेरे पिताजी भी बहुत अच्छे सोशल वर्कर थे।
हम्म, हम्म। जी, जी।
और दूसरा, हमारी लाइफ बहुत सिंपल थी, मुझे शादी नहीं करनी थी।
हम्म।
और सत्ताईस उम्र में हमने सब कुछ किया। हर week once, once a week हम लोग पिक्चर में जाते थे, या कोई कॉन्सर्ट में जाना है, या बॉक्सिंग मैच में जाना है, या ड्रामा में जाना है, At least once a week,
अच्छा। हम्म। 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 hmm, hmm, hmm.
At least once in a year हम लोग हॉलीडे पूना, महाबलेश्वर, माथेरान, देवलाली, नासिक कहाँ ना कहाँ जाते थे।
जी, जी, जी। मतलब घूमने फिरने भी ज़रूर जाना।
घूम लिया।
<laughs>
हर weekend Saturday movie, Sunday beach,
hmm, hmm. वाह! हम्म, हम्म।
ये हमारा फैमिली, फैमिली, फैमिली के साथ हम्म, ये जाना होता था।
फिक्स था। <laughs> जी। जी, जी, जी। हम्म।
तो इसलिए, और मैं हमारे स्कूल फ्रेंड से, यूनिवर्सिटी फ्रेंड से बहुत दूर रहती थी।
हम्म।
वो लोग बम्बई सिटी में रहते थे, मैं सबब में ट्वेंटी माइल्स अवे।
अच्छा।
तो इतना हमारी फ्रेंडशिप नहीं थी, आना जाना फ्रेंडशिप फ्रेंड्स के पास नहीं था।
हम्म। जी, जी।
परंतु परिवार के साथ हमने सब कुछ देख लिया, इतने तक कि हम कई फिल्म के प्रीमियर में जाए जाते थे।
अच्छा।
हाँ, क्योंकि हमारे पिताजी है फिल्म रिलीज करते थे, तो जब वो प्री फिल्म रिलीज करते थे, प्रीमियर में जाते थे, सब एक्टर्स सामने आते थे।
हम्म, हम्म। <laughs> तो दीदी जब आप समर्पित हुए तो ये सारी चीज़ें तो फिर बंद हो गई होंगी, तो मन में नहीं आया कि अब बीच पे जाना?
परंतु जब आपने देख लिया है, कर लिया है, तो त्याग करना सहज है ना।
कई बार लगता है कि उन चीज़ों में बड़ा मज़ा आता था, फिर से एक बार करें।
नहीं, क्योंकि ज्ञान योग सेवा में इतना मज़ा था जितना उनमें मज़ा नहीं था, क्योंकि उनमें तो कंपैरिजन होती है ना कि ये लोग ऐसे ड्रेस्ड हैं, हम इतने ड्रेस्ड नहीं हैं, या ये इतने ब्यूटीफुल हैं, हम ब्यूटीफुल नहीं हैं, या स्टडी आती थी, थोड़ा स्ट्रेस हो जाता था।
जी। हम्म, हम्म। जी, जी। हम्म, हम्म, हम्म।
अब कुछ नहीं,
<laughs> जी, जी।
क्योंकि जबकि हम ईश्वर के बन गए और जब हमें सीनियर दादियों का बहुत सहयोग रहा शुरू से, ब्रह्मा बाबा का, मातेश्वरी का प्यार मिला, शिक्षाएँ मिली।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ।
बम्बई में हमारे पास बहुत दादियाँ थीं, उन्हों के साथ भी ज्ञान की, अनुभवों की लेन देन होती रहती थी।
हुँ। जी, जी, जी।
और जब ही सेवा केंद्र शुरू हुआ तो हर दिन राय लेने के लिए मैं एक सीनियर दादी से बातचीत करके उनसे राय ले लेती थी।
हुँ। जी।
तो I used to remain light,
हुँ, हुँ, हुँ।
कोई जिम्मेवारी का जैसे बोझा नहीं लगा,
जी, जी और ईज़ी रहे आप।
इजी।
अ, दीदी एक वि व विज्ञान का आपका बैकग्राउंड रहा, आप मेडिकल स्टूडेंट रहें, तो ये जो आध्यात्मिक बातें हैं, आत्मा की, परमात्मा की अ, कई बार जो अ, विज्ञान के स्टूडेंट्स होते हैं या बहुत इंटेलेक्चुअल होते हैं, इन चीज़ों पे उतना विश्वास नहीं करते क्योंकि वो चीज़ें जो देखते हैं उस पे विश्वास करते हैं। तो आपका इन चीज़ों पे विश्वास होना, क्या आपने भी इन्हें अ, तर्क की कसौटी पे कसा या कुछ एक्सपेरिमेंट किए या खुद अपने अनुभव के आधार पे इन्हें समझा, क्या किया आपने?
शुरू में हमको टाइम लगा, क्योंकि चलो निराकार शिव परमात्मा है वो सहज मान लिया, परंतु जो ज्ञान की गुह्य बातें हैं कि ड्रामा पाँच हजार वर्ष के बाद हूबहू रिपीट होता है और शिव बाबा ब्रह्मा के तन में आकर ज्ञान देता है, उस बात को मानने में मुझे चार मास लग गया।
हुँ। हुँ। हुँ।
जब मैं सभी का अनुभव सुना, औरों का अनुभव सुना कि कैसे परमात्मा के उन्होंने दिव्य दृष्टि से साक्षात्कार कराया या उनकी डिफिकल्ट सिचुएशन में मदद हुई, जब उन्हों का अनुभव मैंने सुना तो मैंने कहा ये बात तो सच है।
जी। हुँ, हुँ। हुँ, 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 हुँ।
तो जब ये समझ लिया कि ये कार्य परमात्मा का है तो जो परमात्मा कहते हैं वो सच है।
हुँ, हुँ, हुँ। मतलब उनके अनुभवों के आधार पे आपने ये स्वीकार किया।
अनुभव के, औरों के अनुभव के आधार पर।
जी, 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 कि जब इतने सारे लोग अपना अनुभव शेयर कर रहे हैं तो ज़रूर ये बात सत्य होगी। फिर क्या आपने एक्सपेरिमेंट करके भी देखा दीदी कि जो बातें ये हैं, सचमुच क्या ये जीवन के लिए ऐसी सार्थक हैं क्या? इस प्रकार की तार्किक बुद्धि आपकी थी?
नहीं, हमारी इतनी तार्किक बुद्धि नहीं थी।
<laughs>
हमारी कुछ भावनात्मक बुद्धि थी।
<laughs> जी, यदि भावना होती है तो ये सब चीज़ें अ, जीवन में लाना बहुत सहज हो जाता है। दीदी प्रैक्टिस
और लोगों का प्रैक्टिकल जीवन जिसके भी संपर्क में आते हैं, दादियों के, उनका प्यार, उनकी धारणा, ये सब देखते हैं तो लगता है कि ये सचमुच सच है ना।
जी। हुँ, हुँ। जी, जी। हुँ, हुँ।
क्योंकि दुनिया में जब हम पाखंड देखते हैं, पैसे के लिए क्या-क्या करते हैं और धर्म के नाम पर कितना लूटते हैं लोगों को, भक्तों को, हम्म, तो नेचुरली है हमारी भक्ति से भावना हट गई थी।
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
क्योंकि हमारा परिवार था महाराष्ट्र में, पंढरपुर है, पंढरीनाथ है, विठोबा, वो मंदिर है, उसमें जाते थे।
जी। जी, जी। जी, जी, जी। हुँ।
और एक वर्ष हम लोग श्रावणी पूर्णिमा के दिन गए, गुरु पूर्णिमा कहो, श्रावणी पूर्णिमा कहो, शरद, वो, उस पूर्णिमा हम गए, भक्तों की भीड़, फर्श एकदम पानी और कीचड़ से।
जी।
और क्या था कि हम लोगों को तो, हम लोगों ने कुछ लांच देकर, पैसा देकर स्पेशल क्यू से गए, परंतु जैसे हम मूर्ति पास आए, मूर्ति को हाथ छूने लगे तो पुजारी कहता है पहले मूर्ति को या देवता को कुछ भेंटा चढ़ाओ।
हुँ, हुँ। चढ़ाव। हुँ, हुँ।
तो हमारे पिताजी थे in sixties, sixties it was before I came to gyan, तो सिक्सटीज में हमने पाँच रुपया दिया।
हुँ, हुँ।
तो कहता है नहीं, जितना आप देवता को देते उतना पुजारी को दो।
अच्छा। हुँ।
हमने कहा हमारा फेथ देवता में है, पुजारी के दिए हम नहीं यहाँ आए हैं।
हुँ।
तो उस दिन से हमने मन में निर्णय करा किया, I am never going to go back there, और मैं नहीं गई कभी।
<chuckles> जी, जी, जी।
हरिद्वार में हम गए परिवार के साथ यात्रा करने।
जी।
जैसे भी हम कार से उतरे, पंडे हमको घेर लिया, आपका गोत्र क्या है, सरनेम क्या है, बाप दादा का नाम क्या है, हम आपके परिवार के पंडे हैं। और इतने भिखारी आसपास आ गए, एक को पैसा दिया तो और भी ज्यादा आ गया।
हुँ, हुँ। जी, जी, कि उसको दिया है हमें भी दो। <laughs>
हमने कहा तो बा ऐसी भक्ति से।